प्यारे बच्चों, मैं VIPUL KUMAR PANDEY गुरुकुल क्लासेज के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं फिर से आ गया हूँ आप लोगों के लिए एक नए टॉपिक को, एक नए चैप्टर को लेके, जिसका नाम है ल स तथा म स, एलसीएम या और HCF। अच्छा, इस पे चर्चा करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि ल स म स की शुरुआत कहाँ से हुई। शुरुआत अगर हम देखें तो हम डायरेक्ट परिभाषा से शुरू करते हैं, लेकिन ऐसी कुछ संख्याओं को देखना पड़ेगा जो कि अपवर्त, अपवर्तक, समापवर्त, समापवर्तक क्या होते हैं प्रारंभ से। तो आइए बेसिक से स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है हमारा म स तथा ल स। म स को अंग्रेजी में कहते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जिसको शॉर्टकट में HCF बोलेंगे। ल स को बोलेंगे लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसको हम शॉर्टकट में एलसीएम बोलेंगे। आइए बात करते हैं अपवर्तक की। पहला टॉपिक है हमारा अपवर्तक। अपवर्तक किसे कहते हैं? जैसे आप हमको ये बताइए, किसी संख्या में मान लीजिए पंद्रह है और पंद्रह में तीन से भाग देते हैं तो तीन पचे पंद्रह, पांच बार गया। तो ये बताइए कि तीन इसका क्या हुआ? भाजक हुआ, लेकिन हमेशा ये भाजक ही रहता है। यह भाजक अपवर्तक कब कहलाएगा और किसका अपवर्तक? क्योंकि तीन पंद्रह को पूर्णतया विभाजित कर रहा है, तो वह संख्या जो दी गई संख्या को क्या करे, पूर्णतया विभाजित करे, तो वह उस संख्या का क्या कहलाता है? अपवर्तक कहलाता है। जैसे हम ये कहें कि तीन पंद्रह का अपवर्तक है। अपवर्तक क्यों? क्योंकि तीन पंद्रह को पूर्णतया विभाजित करता है। जिसका भी अपवर्तक होगा वह उस संख्या को क्या करेगा? पूर्णतया विभाजित करेगा। अब नाम आता है समापवर्तक। एक संख्या और ले सकते हैं अपवर्तक के नाम पे, जैसे मान लीजिए चौबीस है, चौबीस है, और चौबीस को छह से काटते हैं तो छह चौक चौबीस। तो आप समझ सकते हैं कि छह क्या है? अपवर्तक है। अपवर्तक बोलते हैं या इसी को फैक्टर यानी गुणन, गुणनखंड बोलते हैं, गुणनखंड, ठीक है। गुणनखंड यानी चौबीस का गुणनखंड में कौन आएगा? छह आएगा। अच्छा, अपवर्तक कई होंगे। जैसे मैं चौबीस के अपवर्तक को लिखना चाहूं, चौबीस के अपवर्तक को लिखना चाहूं तो कई होंगे। कौन कौन? जो जो इसको काटेंगे, काटने का मतलब है विभाज्य करेंगे। अर्थात जैसे चौबीस के अपवर्तक लिखना चाहते हैं, अपवर्तक। तो 24 को काटने वाला कौन कौन है? एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छह से कटेगा, छह चौक चौबीस, आठ से कटेगा, बारह से कटेगा, चौबीस से कटेगा। मतलब 24 के कितने अपवर्तक हैं? एक, दो, तीन, चार, छह, आठ, बारह, चौबीस। ठीक, अब हम बात कर लेते हैं समापवर्तक की। समापवर्तक शब्द समझ रहे हैं, कॉमन शब्द आया है, कॉमन फैक्टर। और कॉमन किसमें होता है? कम से कम दो संख्याएं होनी चाहिए तब जाके कॉमन होता है। जैसे मैं एक और कोई संख्या ले लेता हूं, मान लीजिए 48 ले लेता हूं, 48 के अपवर्तक। तो अपवर्तक लिख लें हम कितना, एक, दो, तीन, चार, छह, आठ, बारह, चौबीस और 48 स्वयं से। तो आप ये देख सकते हैं कि जो दोनों में हो, अर्थात दो संख्याओं को विभाजित करे, ऐसी संख्या कौन होगी? समापवर्तक। समापवर्तक मतलब जो दोनों में हो, इसका अर्थ ये समझ सकते हैं उभयनिष्ठ। उभयनिष्ठ यानी दो संख्याओं के अपवर्तकों में जो दोनों में हो, अर्थात 24 और 48 के समापवर्तक क्या हो जाएंगे? 24 और 48 के समापवर्तक। ध्यान से देखिएगा, अपवर्तक मतलब जो 24 को ही काटे, 48 के अपवर्तक मतलब जो 48 को ही काटे। 24 और 48 के समापवर्तक, नाम शब्द आया समापवर्तक, तो समापवर्तक ऐसी संख्याएं होती हैं जो दोनों संख्याओं को काटे, 24 को भी काटे और 48 को भी काटे। तो सबसे पहले दोनों में जो मैच कर रहा है लिखिए, एक, दो, तीन, चार, छह, आठ, बारह, चौबीस। ठीक है, तो यहां से यह समझ में आया कि 24 और 48 के समापवर्तक कौन है। मतलब एक भी 24 को काटेगा, एक 48 को भी काटेगा, दो दोनों को काटेंगे, तीन इन दोनों को भी काटेंगे, चार इन दोनों को भी काटेंगे, यानी जितनी भी संख्याएं लिखी हैं वो इन दोनों को भी काटेंगी, अर्थात विभाजित करेंगी, जिसको हम समापवर्तक कहते हैं। समापवर्तक का अर्थ ये समझिएगा कि दो संख्याओं के अपवर्तकों में जो उभयनिष्ठ हो वही उनका क्या कहलाता है? समापवर्तक। अब शब्द आता है महत्तम समापवर्तक। महत्तम मतलब highest, highest common factor. Highest common factor अगर मैं जैसे 24 और 48 में देखूं तो सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर क्या है? कॉमन भी होना चाहिए और सबसे बड़ा भी होना चाहिए। तो सबसे बड़ा कौन है?
सबसे बड़ा ये 24 है। तो हम कह सकते हैं कि 24 और 48 का, 24 और 48 यानी 48 का मस, मस यानी S C F highest common factor कितना होगा? 24। 24 से बड़ा कोई नहीं है जो इन दोनों को काटे। 24 से बड़ी ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो 24 और 48 दोनों को काटे। ध्यान दीजिएगा, दोनों का मैं कह रहा हूं, 48 को काट देगा 48, लेकिन 24 को नहीं काटेगा। क्यों? अगर हम 24 बटा अड़तालीस लिखें यानी 48 से भाग दें 24 में, तो कितना आएगा? एक बटा दो। ठीक है, एक बटा दो आएगा। कहां पूर्णतया कट रहा है? अगर यहां एक आता, दो आता, तीन आता, समथिंग आता, तो जो कि 48 का गुणज आता, तो 48 का कोई ऐसा गुणज नहीं है। एक बटा दो भाग नहीं पढ़ते हम, क्या दो डेढ़े पढ़ते हैं क्या? दो दूना, दो चौका, दो तिया, ऐसे पढ़ते हैं ना, डेढ़ और ढाई तो पढ़ते नहीं, इसलिए। तो एच सी एफ क्या है? 24 और 48 का मस कितना है? 48 है, क्योंकि ये क्या है? सबसे बड़ा है। तो सबसे पहले हम इसको परिभाषित कर लिया जाए। तो 24 और 48 का मस आपको समझ में आया कि सबसे बड़ा जो भाजक होता है, दोनों को काटता है, वही क्या कहलाता है? मस, महत्तम समापवर्तक। अच्छा, एक बात और ध्यान दीजिएगा, कुछ लोग म स प कहते हैं, तो म स प कहां से लेते हैं ये भी देख लीजिएगा। म स और यहां से प ले लेते हैं, इसलिए वो लिखते हैं म स प, लेकिन हम पूरा एक लाइन में लिख रहे हैं इसलिए म स केवल लिख रहे हैं। ठीक है। अच्छा, अब म स की परिभाषा थोड़ी सी देख लीजिए। परिभाषा, परिभाषा ही ध्यान दीजिएगा म स और ल स की। वह बड़ी से बड़ी, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को, दी गई संख्याओं को पूर्णतया विभाज्य कर दे, विभाजित करे। अर्थात देखिएगा, वह बड़ी से बड़ी, बड़ी से बड़ी कहें या सबसे बड़ी कहें, एक बात ही है, बड़ी से बड़ी कहें या सबसे बड़ी कहें, ऐसा भी कह सकते हैं। वह सबसे बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को, याद करिएगा ये को है, म स में को है और यही ल स में क्या हो जाएगा, से हो जाएगा। ठीक है, दी गई संख्याओं को पूर्णतया विभाजित कर दे। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे ले लीजिए चौबीस और 48 और बहत्तर का मस निकालते हैं। तो मस में आप ध्यान दीजिएगा, जो तीनों को काटे तो सबसे बड़ी संख्या के, इसको क्या लिख सकते हैं, चौबीस गुणित एक। एक अपने लिखने का तरीका है, इसको चौबीस गुणित दो और इसको चौबीस गुणित तीन, ऐसे लिख दिए। तो सबसे बड़ी संख्या क्या मिल रही है, चौबीस, जो कि तीनों को विभाजित कर रही है, अतः इनका मस क्या हो जाएगा, चौबीस। वह बड़ी से बड़ी संख्या, ध्यान दीजिएगा, कहते तो बड़ी से बड़ी संख्या है, लेकिन जो दी गई संख्याएं होती हैं उनसे छोटा आता है। केवल दशमलव वाली संख्या ऐसी मिलेगी आपको जिसमें बड़ी मिल जाती है, लेकिन बाकी नॉर्मल जो पूर्णांकों का अगर हम मस निकालते हैं तो कहते तो बड़ी से बड़ी संख्या है, लेकिन दी गई संख्याओं से छोटी आती है या किसी एक के बराबर आती है, सबसे छोटी के बराबर आ जाती है, जैसे इसमें चौबीस के बराबर आ गई है। इस फैक्ट को थोड़ा सा समझें, क्या बड़ी से बड़ी संख्या यानी इससे बड़ी कोई संख्या नहीं हो सकती जो तीनों को विभाजित करे। ध्यान दीजिएगा, अड़तालीस, अड़तालीस को काट रहा है, हम मान लीजिए बहत्तर को नहीं काट रहा है, इस चौबीस को नहीं काट रहा है, तो अड़तालीस इनका मस नहीं हो सकता, क्योंकि वह तीनों को काटना चाहिए, चौबीस को भी, अड़तालीस को भी, बहत्तर को भी। ठीक है, यहां से अगर बात समझ में आ गई हो, परिभाषा नोट कर लें। वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूर्णतया विभाजित कर दे, ऐसी संख्या मस कहलाती है। अच्छा, मस ज्ञात करने की विधियां, आइए विधियों पे बात करते हैं। देखिए विधियां ही जरूरी है और ये बेसिक फैक्ट है। अभी तो आपको केवल मस ज्ञात करने के और टाइप की बात अलग होगी, ठीक है। यहां अभी हम केवल बेसिक पढ़ा रहे हैं कि अगर कोई बच्चा अभी प्रारंभ अब से शुरू किया है ट्वेल्थ पास और अभी से तैयारी करने की आ, मतलब अपने सिचुएशन बना लिया है कि अब हम तैयारी करेंगे, तो इसके लिए उस आ, ये पूरा वीडियो प्रारंभ से देखना शुरू कर दे। मैं गारंटी लेता हूं कि मस और ल में उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जिसको बेसिक पता है वो कभी गड़बड़ नहीं करता। तो मस ज्ञात करने की विधि, पहली विधि क्या है, गुणनखंड विधि। चलिए गुणनखंड विधि में हम करते क्या हैं, सर्वप्रथम गुणनखंड विधि में हम करते क्या हैं कि दी गई संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लेते हैं। दी गई संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लेते हैं। अभाज्य क्या होते हैं, ऐसी संख्याएं जिनमें उभयनिष्ठ गुणनखंड न मिले। जैसे मैं ये कहूं चौबीस, हाँ एग्जाम्पल आपके सामने है अड़तालीस और एक और कुछ ले लीजिए और चौरासी ले लीजिए, ठीक है चौरासी ले लीजिए। का मौसा निकालना है, का मौसा निकालना है, तो बड़ी बड़ी संख्या मत लीजिए, क्योंकि गुणनखंड विधि में बड़ी संख्या लेंगे तो आपको बड़ा मिलता है, दिक्कत होती है। तो 24, 48 और चौरासी, तो 24 के खंड कर लीजिए, यहां रफ में 24 के खंड कर लीजिए। 24 को सर्वप्रथम दो से काटेंगे, एक से नहीं काटते क्योंकि एक से तो सभी संख्याएं कटती हैं।
तो दो से काटे बारह, दो से काटे छः, दो से काटे तीन और तीन से काटे एक। अर्थात हम दो के घाते तीन लिख सकते हैं चौबीस को, दो के घाते तीन और तीन के घाते एक, कुछ नहीं है एक। अड़तालीस को इसी प्रकार लिखना चाहें तो इसी का जस्ट दुगना हो जा रहा है, तो दो के घाते चार इंटू तीन के घाते एक। चौरासी को लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, चौरासी का खंड कर लीजिए। चौरासी का खंड करने पे दो से काटेंगे, दो चौका आठ, दो दूनी चार, यहाँ इक्कीस, फिर तीन से काटेंगे सात, सात से काटेंगे एक, तो दो के घाते दो गुणित तीन गुणित सात। अब मसा अगर आप लिखते हैं, इनका इनका मसा लिखते हैं तो आपको कौन सी घात लिखनी होगी, ध्यान दीजिएगा, कौन सी घात, तो मैं आपसे पहले ही बताया बड़ी से बड़ी। तो इसमें घात क्या है, हो जो सब में हो, उभयनिष्ठ हो, उभयनिष्ठ हो, उभयनिष्ठ गुणनखंड हो, और क्या होना चाहिए, सबसे बड़ी हो, उभयनिष्ठ सबसे बड़ी, सबसे बड़ी। उभयनिष्ठ का अर्थ जानते हैं जो इन तीनों में हो, तो तीनों में कौन है, दो दो दो, देख रहे हैं। अब इसमें देखिए जो सबसे बड़ी हो, यहां दो घात है, यहां चार घात है, यहां तीन घात है, तो क्या लिखेंगे, दो के घाते चार, क्योंकि दो के घाते चार ही सबसे बड़ा खंड है। अच्छा देखिए तीन के घाते एक, तीन के घाते एक, यहां भी तीन के घाते एक ही है, तो सबसे बड़ा क्या, सब बराबर है। अब सात यहां तो है लेकिन इन दोनों में नहीं है, क्योंकि शब्द हमारा है उभयनिष्ठ जो सब में हो, तो क्या लिखेंगे, दो के घाते चार कितना हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, तो अड़तालीस एक ऐसी संख्या, सॉरी सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। देखिए हम कुछ ही कुछ ही सब्सक्राइबर पीछे हैं क्या लाइव होने में, और मैं चाहता हूं कि आपसे प्रैक्टिस हमेशा मैं लाइव वीडियो में कराऊं। प्रैक्टिस देखिए रिकॉर्डेड वीडियो में वो आनंद नहीं आता जो आनंद आता है लाइव वीडियो में। लाइव में आपका इंटरेक्शन समझ में आता है, ठीक है, कि आप क्या पूछ रहे हैं, कैसे पूछ रहे हैं, सब चीजें समझ में आती हैं, इसलिए ठीक है। बाकी best of luck, thank you.